हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम सी डी पी बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन का सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। एक शिक्षक प्रश्न पत्र बनाने के बाद यह जांच करता है कि क्या प्रश्न परीक्षा के विशिष्ट उद्देश्यों की परीक्षा ले रहा है। वह मुख्य रूप से प्रश्न पत्र की के के बारे में चिंतित है। फर्स्ट ऑप्शन है वैधता, सेकंड है संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करना, सेकंड है प्रश्नों के प्रकार, फोर्थ है विश्वसनीयता। जैसे कि क्वेश्चन बात किया है कि एक शिक्षक है जो कि प्रश्न पत्र बनाता है और वह जांचता है कि प्रश्न परीक्षण की विशिष्ट उद्देश्यों की पूर्ति कर रहा है या नहीं कर रहा है, इस प्रकार से वो चिंतित है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं, रेमंड के अनुसार अच्छे प्रश्न पत्र निर्माण की तकनीक को जानना एक शिक्षक का सर्वोपरि उद्देश्य होता है। किसी भी प्रकार के प्रश्न पत्र के माध्यम से लिए जाने वाली परीक्षण का विशिष्ट उद्देश्य इस तथ्य से निहित होता है कि प्रश्न पत्र प्रश्न पत्र संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करता है। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा सेकंड आंसर हो जाएगा, टिक कर देंगे यहाँ पे संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा एडजस्ट करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन देखेंगे। विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि फर्स्ट ऑप्शन है एक शिक्षक को हमेशा कक्षा के अनुदेशन का नेतृत्व करना चाहिए, सेकंड है शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्कणा नहीं करनी चाहिए, थर्ड है इस बच्चे स्कूल से बाहर क्या सीखते हैं यह अप्रासंगिक है, फोर्थ है शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रशिक्षण महत्वपूर्ण होते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र का यह दृढ़ विश्वास है कि मौलिक परिणामों को व्यक्त करने की एक मानसिक प्रक्रिया है। शिक्षार्थी अपने आसपास के वातावरण से बहुत कुछ सीखते हैं जिनके अनुभव और प्रत्यक्षण अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। तो आंसर करेक्ट है इसके अकॉर्डिंग हमारा फोर्थ वाला आंसर हो जाएगा। यहाँ पे कीवर्ड भी दिया है कि अनुभव और प्रोत्साहन करना, अगर ऐसे वर्ड्स आपके सेंटेंस या ऑप्शन में आते हैं तो नब्बे परसेंट केस में आंसर हमारा वही होता है। जैसे कि यहाँ पे है शिक्षार्थियों के अनुभव और प्रत्यक्षण महत्वपूर्ण होते हैं, आंसर करेक्ट हमारा फोर्थ वाला। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है, नोटिफिकेशन के माध्यम वीडियो मिलती रहेंगी। यहाँ पे एडजस्ट करेंगे थोड़ा सा। क्वेश्चन देखेंगे, विद्यालय आधारित आकलन मुख्य रूप से किस सिद्धांत पर आधारित होता है? फर्स्ट ऑप्शन है आकलन बहुत किफायती होना चाहिए, सेकंड है वहां परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमता को बेहतर जानते हैं, थर्ड है किसी भी कीमत पर विद्यार्थियों को अच्छे ग्रेड मिलने चाहिए। फोर्थ है विद्यालय बाह्य परीक्षण निकायों की अपेक्षा ज्यादा सक्षम है। तो जब जैसे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि विद्यालय आधारित आकलन मुख्य रूप से किस सिद्धांत पर होता है, ये क्वेश्चन बोला जा रहा है। बात करती है कि मुख्य सिद्धांत इस तथ्य पर आधारित होता है कि बाह्य परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने शिक्षार्थियों की क्षमताओं को बेहतर तरीके से जानते हैं। आकलन एक क्रमिक प्रक्रिया है जो कि शिक्षण प्रक्रिया के साथ सीखने की क्रियाओं से संपन्न होता है। अनुभव की उपयोगिता के बारे में निर्णय लेने का निर्माण करती है। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड, बाह्य परीक्षकों की अपेक्षा शिक्षक अपने विद्यार्थियों की क्षमता को बेहतर तरीके से जानते हैं। आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड वाला। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षार्थी व्यक्तिगत भिन्नता प्रदर्शित करते हैं, अतः शिक्षक को फर्स्ट ऑप्शन है अधिगम की एक समान गति पर बल देना चाहिए। सेकंड है सीखने के विषय विधिवत अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए। थर्ड है कठोर अनुशासन सुनिश्चित करना चाहिए। फोर्थ है परीक्षाओं की संख्या बढ़ा देनी चाहिए। तो यहाँ पे क्वेश्चन बोला है कि शिक्षार्थी व्यक्तिगत भिन्नता प्रदर्शित करते हैं तो एक शिक्षक को क्या करना चाहिए। क्वेश्चन को इस प्रकार से समझेंगे। जैसे कि यहाँ पे बात करती है व्यक्तिगत भिन्नता के आधार पर भिन्न भिन्न वर्गों के शिक्षार्थियों की शिक्षा के लिए अलग अलग व्यवस्था करना एक कठिन कार्य होता है। अतः ऐसी स्थिति में शिक्षक को सीखने के विधिवत अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए जिससे कि प्रत्येक शिक्षार्थी सीख सके। तो आंसर करेक्ट है इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड, सीखने के विधिवत अनुभव को उपलब्ध कराना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वाइगोत्स्की की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है सामाजिक, सेकंड है अनुवांशिक, थर्ड है नैतिक, फोर्थ है शारीरिक। तो जैसे क्वेश्चन बुलाया कि वाइगोत्स्की के बच्चों के सीखने के निम्नलिखित में से किस महत्वपूर्ण कारक को भूमिका में बल देते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे कि हम बात करते हैं वाइगोत्स्की का निकट विकास क्षेत्र है जो कि सिद्धांत सीखने में समाज की भूमिका को सर्वाधिक महत्व देता है। इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा हमारा फर्स्ट, सामाजिक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में शेयर करते हैं आप दोस्तों के साथ में। एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है, वह इससे प्रभावित है। फर्स्ट ऑप्शन है पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत, सेकंड कोहलबर के नैतिक विकास के सिद्धांत, थर्ड है गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत, फोर्थ है वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत। जैसे हम क्वेश्चन बुलाया कि एक शिक्षिका है, वह अपने विद्यार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए भेदभावपूर्ण कार्य उपयोग करती है, तो वह किससे प्रभावित है, इस प्रकार से क्वेश्चन बोला जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं एक शिक्षिका द्वारा अपने शिक्षार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए भेदभावपूर्ण कार्यों का उपयोग करना हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत की ओर संकेत करता है।
क्योंकि कक्षा कक्ष में विद्वत बुद्धि वाले छात्रों को पढ़ाने के लिए विधिवत कार्य पद्धति का उपयोग किया जा रहा है या कर रही है। तो आंसर करेक्ट है इसके अकॉर्डिंग हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखेंगे। एक शिक्षिका अपने आप को कभी भी प्रश्नों के उत्तर नहीं देती, वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चाएं और सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। वह उपागम के लिए या के सिद्धांत पर आधारित है। फर्स्ट ऑप्शन है सहभागिता, सेकंड है अनुदेशात्मक सामग्री के उचित संगठन, थर्ड है अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करना और भूमिका प्रतिरूपण बनाना, फोर्थ है सीखने की तत्परता। जैसे कि क्वेश्चन बोला जा रहा है कि एक शिक्षिका है, वह अपने प्रश्नों के उत्तर सेल्फ नहीं देती है, खुद नहीं देती है, और विद्यार्थियों को देने के लिए समूह चर्चा और सहयोगात्मक शैली या अधिगम बनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। तो वो किस प्रकार के उपक्रम को सिद्धांत पर आधारित कर रही है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे कि बात करते हैं समूह चर्चाएं और सहयोगात्मक अधिगम विद्यार्थियों की सक्रिय भागीदारिता को सिद्धांत पर आधारित होते हैं। तो आंसर करेक्ट होगा हमारा यहाँ पे फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है? फर्स्ट ऑप्शन है विषय वस्तु में प्रवीणता, सेकंड है बैठने की उचित व्यवस्था, थर्ड है शिक्षण अधिगम संसाधनों की उपलब्धता, फोर्थ है विषय वस्तु या अधिगम अनुभवों की प्रकृति। जैसे क्वेश्चन बोला है कि कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है, तो कारक के बारे में पूछा गया है। तो जैसे कि विषय वस्तु में प्रवीणता शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला एक महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि औपचारिक शिक्षा के उद्देश्यों की पूरी पूर्ति तब तक संभव नहीं हो सकती जब तक कि शिक्षक को अपने विषय का पूर्ण ज्ञान ना हो। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे। राज्य स्तर की एक एकल गायन प्रतियोगिता के लिए शिक्षार्थियों को तैयार करते समय एक विद्यालय लड़कियों को वरीयता देता है, यह दर्शाता है। फर्स्ट ऑप्शन है लैंगिक पूर्वाग्रह, सेकंड है वैश्विक प्रवृत्ति, थर्ड है प्रयोजनात्मक उपागम, फोर्थ है प्रगतिशील चिंतन। जैसे क्वेश्चन बुलाया रहा कि एक राज्य स्तर पर एकल गायन की प्रतियोगिता के लिए शिक्षार्थियों को तैयार किया जाता है, जिसमें एक विद्यालय वो केवल लड़कियों को वरीयता दे रहा है, तो यह क्या दर्शा रहा है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं कि गायन प्रतियोगिता में विद्यालय लड़कियों को वरीयता दे रहा है, जिससे वह लैंगिक पूर्वाग्रह की भावना को दर्शा रहा है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति स्वयं में विशिष्ट होता है, इसी आधार पर लड़कों व लड़कियों को प्रतियोगिता में समान वरीयता देनी चाहिए। तो यहाँ पे लैंगिक पूर्वाग्रह को दर्शा रहा है, तो आंसर जाएगा तो इसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। थोड़ा सा क्वेश्चन दिखाई दे धुंधला है, एडजस्ट करेंगे यहाँ पे।
बीजों की अंकुरण संकल्पना की शिक्षण की सबसे प्रभावशाली पद्धति है। फर्स्ट ऑप्शन है विस्तृत व्याख्यान करना, सेकंड है विद्यार्थियों द्वारा पौधे के बीज बोना और उसके अंकुरण के चरणों का अवलोकन करना, थर्ड है श्यामपट्ट पर चित्र बनाना और वर्णन करना, फोर्थ है बीज की वृद्धि के लिए चित्र दिखाना। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन बोला है कि बीज के अंकुरण संकल्पना की शिक्षण की सबसे प्रभावशाली पद्धति क्या होगी, या बीज के अंकुरण के बारे में संकल्पना बताने के लिए कौन सी शिक्षण पद्धति सबसे बेहतर होगी या अच्छी होगी, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं नवीन ज्ञान और प्रतियोगिता प्रतिक्रियाओं के सॉरी नवीन ज्ञान और प्रतिक्रियाओं के शिक्षण हेतु यह आवश्यक होता है कि विद्यार्थी स्वयं करके सीखें, क्योंकि विद्यार्थी स्वयं करके जल्दी सीख जाते हैं। और बीजों के अंकुरण की संकल्पना के शिक्षण हेतु विद्यार्थियों द्वारा पौधों के बीज बोना और उसके अंकुरण के विभिन्न चरणों का समय समय पर अवलोकन करना सबसे प्रभावशाली पद्धति होगा। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जब बच्चा फेल होता है तो इसका तात्पर्य है कि फर्स्ट ऑप्शन है बच्चा पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है, सेकंड है बच्चों ने उत्तरों को सही तरीके से नहीं किया है, थर्ड है बच्चों को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए थी, फोर्थ है व्यवस्था फेल हुई है। तो क्वेश्चन बोला जा रहा है कि जब बच्चा फेल होता है तो इसका तात्पर्य किससे है, ये क्वेश्चन बोला जा रहा है। जैसे कि हम बात करते हैं कि विद्यालय बच्चों के मानसिक, शारीरिक, चरित्रिक, सामुदायिक और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय विकास करने के साथ साथ उसकी शैक्षणिक उपलब्धियों का दिशा निर्धारण भी करता है। ऐसी स्थिति में यदि बच्चा फेल हो जाता है तो उसका तात्पर्य यह है कि व्यवस्था फेल हुई है। तो आंसर करेक्ट करेक्ट हो जाएगा हमारा इसका अकॉर्डिंग फोर्थ वाला। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है। फर्स्ट ऑप्शन है परीक्षण परिणामों पर केंद्रित होकर, सेकंड है बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, थर्ड है रटने को प्रोत्साहित करके, फोर्थ है अग्र शिक्षण की तकनीकी अपनाकर। तो यहाँ पे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि शिक्षण को शिक्षण से अधिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। जैसे कि हम बात करते हैं शिक्षण चार चरणों वाली एक प्रक्रिया है जो योजना, निर्देशन, मापन और मूल्यांकन से होकर गुजरती है। यह बाल केंद्रित और शिक्षा पद्धति को अपनाकर शिक्षण के माध्यम से अधिगम को शिक्षार्थियों के लिए व्यापक बनाया जा सकता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड, बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं। साथ में समावेशी शिक्षा फर्स्ट ऑप्शन है हाशिए पर स्थित है, वर्गों से शिक्षकों को सम्मानित करने से संबंधित है। सेकंड है कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है। थर्ड है दाखिले संबंधी कठोर प्रक्रियाओं को बढ़ावा देती है। फोर्थ है तथ्यों की शिक्षा से संबंधित है। जैसे कि क्वेश्चन बुलाया कि समावेशी शिक्षा किस प्रकार की है। जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं विभिन्न अक्षमता वाले बच्चों को नियमित कक्षाओं में अन्य बिना किसी अक्षमता वाले बच्चों के साथ शामिल करना समावेशी कक्षा का मुख्य उद्देश्य होता है। अतः समावेशी शिक्षा कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है। तो आंसर करेक्ट है इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड, कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं। साथ ही साथ में निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है? फर्स्ट ऑप्शन है निबंधात्मक प्रश्न, सेकंड है लघुत्तरात्मक प्रश्न, थर्ड है मुक्त अंतर वाला प्रश्न, फोर्थ है सत्य व असत्य। तो यहाँ पे क्वेश्चन हो जाएगा कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझाएंगे। तो इसके हम बात करते हैं कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न वे प्रश्न होते हैं जो किसी परीक्षक के व्यक्तिनिष्ठ पूर्वाग्रह से मुक्त होते हैं। ये प्राय संक्षिप्त उत्तर के रूप में पूछे जाते हैं, जैसे कि बहुविकल्पी प्रश्न, मिलान प्रश्न, सत्य असत्य प्रश्न आदि। तो हमारा आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा फोर्थ, सत्य या असत्य आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है? फर्स्ट ऑप्शन है समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन, सेकंड है केवल प्रस्तावित पाठ्य पुस्तकों पर आधारित अनुदेश, थर्ड है परीक्षाओं में अच्छे अंक प्राप्त करने पर बल, फोर्थ है बार बार ली जाने वाली परीक्षाएं। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है। प्रगतिशील शिक्षा की व्यवस्था पूछी गई है क्वेश्चन में। तो बात करते हैं यहाँ पे प्रगतिशील शिक्षा यह बताती है कि शिक्षा बालक के लिए है, न कि बालक शिक्षा के लिए है। यह शिक्षा का एक ऐसा वातावरण तैयार करती है जिसमें शिक्षार्थी को सामाजिक विकास करने का पर्याप्त अवसर मिलता है। समय सारणी में बैठने की व्यवस्था और लचीलापन प्रगतिशील शिक्षा की मुख्य विशेषता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रियगामक या संवेदी प्रेरक अवस्था किसके साथ संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है सामाजिक मुद्दों से सरोकार, सेकंड है अनुकरण स्मृति और मानसिक निरूपण, थर्ड है तार्किक रूप से समस्या समाधान की योग्यता, फोर्थ है विकल्पों की निर्वाचन और विश्लेषण करने की योग्यता। तो जैसे कि क्वेश्चन बोला है कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रियगामक और संवेदी परक अवस्था है जो किससे संबंधित है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं जिन पियाजे ने अपने संज्ञानात्मक विकास को चार चरणों में बांटा है। इंद्रियगामक अवस्था में शिशु संवेदी अनुभवों का शारीरिक क्रियाओं के साथ सम्मिलन करते हुए संसार का अन्वेषण करता है या खोज करता है। अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण इस अवस्था की प्रमुख विशेषता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड हो जाएगा, क्योंकि इससे क्या है, इसमें बच्चा अपनी इंद्रियों के देखकर या छूकर चीजों को देख जानता है। तो अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण आंसर करेक्ट होगा हमारा सेकंड। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। फर्स्ट ऑप्शन है कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए इस पर कठोर निर्देश देकर। सेकंड है धार्मिक शिक्षा को महत्व देकर। थर्ड है व्यवहार के स्पष्ट नियम बनाकर। फोर्थ है नैतिक मुद्दों पर आदर्श चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। तो यहाँ पे क्वेश्चन बोला है कि कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास किस प्रकार से कर सकता है। तो जैसे कि अभी बात करते हैं कि कोहलबर्ग ने बच्चों के कार्यों की अपेक्षा उनके नैतिक निगाह के विकास पर अधिक ध्यान केंद्रित किया है। उनके अनुसार बच्चों में नैतिक विकास का सॉरी मूल्यों का विकास करने के लिए उन्हें नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में शामिल किया जाना आवश्यक होता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, छोटे शिक्षार्थियों को कक्षा कक्ष में समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षक कक्षा कक्ष को बेहतर तरीके से नियंत्रित कर सके। सेकंड है वे एक दूसरे से प्रश्नों के उत्तर सीख सकें। थर्ड है पाठ्यक्रम को बहुत जल्दी पूरा किया जा सके। फोर्थ है वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सकें। तो इसे क्वेश्चन बोला है कि छोटे शिक्षार्थियों के लिए कक्षा कक्ष को समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे कि वे, तो बात करते हैं यहाँ पे छोटे शिक्षार्थियों को कक्षा कक्ष में समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करवाने में उनका सामाजिक विकास होता है, क्योंकि बड़े शिक्षार्थी छोटे शिक्षार्थियों के प्रति और छोटे शिक्षार्थी बड़े शिक्षार्थियों के प्रति उनके कुछ दृष्टिकोण न केवल उनके अनुभवों में वरना उनसे सामाजिक कौशल में भी परिवर्तन करने लगते हैं। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फोर्थ हो जाएगा। वे अपने सॉरी वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख जाते हैं या सीख सकते हैं। तो आंसर हमारा हो जाएगा फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जब एक निर्योग्य बच्चा पहली बार विद्यालय आता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है प्रवेश परीक्षा लेनी चाहिए। सेकंड है बच्चे की निरोगिता के अनुसार उसे विशेष विद्यालय में भेजने का प्रस्ताव देना चाहिए। थर्ड है उसे अन्य विद्यार्थियों से अलग रखना चाहिए। फोर्थ है सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चे के माता पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए। तो क्वेश्चन बोला है कि एक अधिगम सॉरी एक निरोगी बच्चा है, वह पहली बार विद्यालय में आता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए, इस प्रकार से क्वेश्चन बोला जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे एक निरोगी बच्चा पहली बार अगर विद्यालय आता है तो शिक्षक को उसकी निरोगिता के आधार पर उसे विशेष विद्यालय में भेजने का प्रस्ताव देना चाहिए, क्योंकि ऐसे बालकों को अधिगम और समायोजन संबंधी विभिन्न समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिससे उनमें हीन भावना का विकास हो सकता है। तो आंसर या करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सेकंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्राय विद्यार्थियों की त्रुटियों की ओर संकेत करती हैं। फर्स्ट ऑप्शन है विद्यार्थियों के सामाजिक आर्थिक स्तर, सेकंड है वे कैसे सीखते हैं, थर्ड है यांत्रिक अभ्यास सॉरी अभ्यास की आवश्यकता, फोर्थ है सीखने की अनुपस्थिति। तो क्वेश्चन बुलाया कि प्राय शिक्षार्थियों जो त्रुटियां होती हैं वो किसकी ओर संकेत करती हैं। तो यहाँ पे बात करती है कि अभ्यास के द्वारा उद्दीपक और अनुक्रिया का मजबूत संबंध होता है। अभ्यास रोक देने पर यह संबंध कमजोर होने लगता है। अगर शिक्षार्थी त्रुटियां करने लगते हैं, अतः अधिगम प्रक्रिया को त्रुटि रहित बनाने के लिए यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता होती है। या इस प्रकार से समझ सकते हैं कि अगर बच्चे त्रुटियां कर रहे हैं तो वे सीखने की ओर संकेत करती हैं। तो आंसर करेक्ट है इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर हो जाएगा हमारे पे थर्ड, यांत्रिक अभ्यास की आवश्यकता। टिक कर देंगे यहाँ पे, थोड़ा सा कलर नहीं हो पाया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं हाथ हाथ में। निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? फर्स्ट ऑप्शन है प्रकल्पना का निर्माण करना, सेकंड है प्रकल्पना का परीक्षण करना, थर्ड है समस्या के प्रति जागरूकता, फोर्थ है प्रासंगिक जानकारी को एकत्रित करना या एकत्र करना। तो क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण पूछा गया है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं कि समस्या समाधान वह प्रतिमान है जिसमें तार्किक चिंतन निहित होता है। समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति में मुख्यतः छह चरणों का अनुसरण किया जाता है, जिसका प्रथम चरण समस्या के प्रति जागरूकता और समस्या को समझने में होता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा थर्ड हो जाएगा। समस्या सॉरी गलत हो गया यहाँ पे, थर्ड आंसर हो जाएगा यहाँ पे समस्या के प्रति जागरूकता। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
मानव व्यक्तित्व परिणाम है, फर्स्ट ऑप्शन है केवल अनुवांशिकता का, सेकंड है पालन पोषण और शिक्षा का, थर्ड है आनुवंशिक और वातावरण की अंतःक्रिया का, फोर्थ है केवल वातावरण का। तो क्वेश्चन बोला जा रहा है कि मानव व्यक्तित्व परिणाम है किसका, इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। जैसे कि हम बात करते हैं आनुवंशिकता हमें विकसित होने की क्षमता प्रदान करती है और इन क्षमता को विकसित होने के अवसर हमें वातावरण से मिलते हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं आनुवंशिकता से हमें कार्यशैली पूंजी मिलती है और परिस्थितियां हमें इनको निवेश करने के अवसर प्रदान करती है। अतः मानव व्यक्तित्व आनुवंशिकता और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम होता है। तो आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन है बच्चे की विकास दर भिन्न होती है और वे भिन्न तरीके से सीख सकते हैं। सेकंड है शिक्षार्थी हमेशा समूह में ही बेहतर सीखते हैं। थर्ड है शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रमों में ऐसा ही बताया गया है। फोर्थ है इससे प्रत्येक विद्यार्थी को अनुशासित करने के लिए शिक्षकों को बेहतर अवसर मिलते हैं। तो क्वेश्चन बोला कि शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं में व्यक्तिगत रूप से सीखना या व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि जैसे कि हम बात करते हैं बच्चे की विकास दर भिन्न होती है और वे भिन्न तरीके से सीख सकते हैं। जैसे विकास की गति शैशवावस्था और किशोरावस्था में तीव्र होती है किंतु बाल्यावस्था में मंद पड़ जाती है। अतः शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे इसका अकॉर्डिंग फर्स्ट आंसर हो जाएगा, बच्चों को विकास दर की भिन्न होती है और वे भिन्न तरीके से सीख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? फर्स्ट ऑप्शन है व्यवसायिक, सेकंड है अनुभाविक, थर्ड है भावात्मक, फोर्थ है आध्यात्मिक। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है, सीखने के क्षेत्र के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पे बात करते हैं कि सीखने का क्षेत्र अनुभाविक और अनुभव के द्वारा ही हमारे मौलिक व्यवहार में परिवर्तन होता है, क्योंकि सीखना अनुभव के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन द्वारा व्यक्त किया जाता है या होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे इसके अकॉर्डिंग अनुभाविक, सेकंड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब बच्चा कार्य करते हुए ऊबने लगता है तो यह इस बात की ओर संकेत करता है कि फर्स्ट ऑप्शन है बच्चों को अनुशासित करने की जरूरत है, सेकंड है संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार बार हो रहा है, थर्ड है बच्चा बुद्धिमान नहीं है। फोर्थ है बच्चे में सीखने की योग्यता नहीं है। तो जैसे क्वेश्चन हो रहा है जा रहा है कि जब बच्चा कार्य करते हुए ऊबने लगता है तो यह किस किस बात की ओर संकेत कर रहा है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। जैसे कि हम बात करें, जब बच्चा किसी कार्य को यांत्रिक रूप से बार बार किया जाता है तो ऐसी स्थिति में बच्चा ऊबने लगता है, क्योंकि अवैज्ञानिक और अमनोवैज्ञानिक पद्धतियों से किसी कार्य को बार बार करने पर उस कार्य में बच्चे की रुचि कम होने लगती है और बच्चा सीखना अत्यंत कठिन व नीरस हो जाता है। तो आंसर है करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड हो जाएगा। संभवतः कार्य यांत्रिक रूप से बार बार दोहराया जा रहा है या बार बार हो रहा है। आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य है। फर्स्ट ऑप्शन है सामाजिक मानदंडों का सदैव अनुपालन करना। सेकंड है अपने सामाजिक मानदंड बनाना। थर्ड है समाज में बड़ों का सम्मान करना। फोर्थ है सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन। जैसे क्वेश्चन बोला है कि शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य है, तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पर कि समाजीकरण की प्रक्रिया पूरे व्यक्तियों के साथ शिशु के प्रथम संपर्क में आरंभ होकर आजीवन चलती रहती है और वह अपने सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन करना सीखता रहता है। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा फोर्थ, सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन करना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में। निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत है? फर्स्ट ऑप्शन है विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतः संबंधित नहीं है। सेकंड है सभी की विकास दर समान नहीं होती है। थर्ड है विकास हमेशा रेखीय होता है। फोर्थ है यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है। तो क्वेश्चन बोला है कि कौन सा विकास का सिद्धांत है, तो विकास का सिद्धांत पूछा गया है। जैसे बात करते हैं यहाँ पे सभी की विकास दर समान नहीं होती है, अतः यह मानव विकास का प्रमुख सिद्धांत है। इससे संबंधित अन्य सिद्धांत भी अग्रलिखित होते हैं। जैसे कि बात करते हैं कि विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतः संबंधित होती हैं, लेकिन विकास हमेशा अरेखीय होता है। विकास एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। तो आंसर करेक्ट है इसका अकॉर्डिंग हमारा सेकंड, सभी की विकास दर समान नहीं होती, सेकंड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं हाथ हाथ में। मानव विकास को क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है जो है, फर्स्ट ऑप्शन है शारीरिक, आध्यात्मिक, संज्ञानात्मक और सामाजिक। सेकंड है शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक। थर्ड है संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, आधार सॉरी आध्यात्मिक और सामाजिक मनोवैज्ञानिक। फोर्थ है मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मानव विकास के क्षेत्रों को विभाजित किया जा सकता है किस प्रकार से।
तो जैसे कि हम बात करते हैं कि मानव विकास को मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है। तो आंसर करेक्ट होगा हमारे इसके अकॉर्डिंग फोर्थ, मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक, आंसर फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक शिक्षिका पाठ्य वस्तु और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है। विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। यह उपागम किस पर आधारित है या आधारित है? तो जैसे कि फर्स्ट ऑप्शन है ज्ञान के निर्माण, सेकंड है अधिगम के शास्त्रीय अनुबंधन, फोर्थ है पुनर्वलन की सिद्धांत, सॉरी थर्ड है पुनर्वलन की सिद्धांत, फोर्थ है अधिगम के सक्रिय अनुवलन का सिद्धांत। तो जैसे कि क्वेश्चन बोल रहा है कि एक शिक्षिका है, वो अपनी पाठ्य विषय वस्तु और फल सब्जियों को के कुछ चित्रों को प्रयोग करती है दिखाने के लिए स्टूडेंट को या विद्यार्थियों को, और उन पर चर्चा करती है, जिससे विद्यार्थी क्या है वह अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। तो यह किस उपागम पर आधारित है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं कि एक शिक्षिका का दृश्य सामग्री की सहायता से या दृश्य सामग्री की सहायता से शिक्षण को विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान से जोड़ रही है और उनके अनुभवों के आधार पर पोषण की संकल्पना को सिखा रही है, जिससे विद्यार्थियों का विद्यार्थियों में ज्ञान का निर्माण हो रहा है। तो आंसर the correct होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट हो जाए ज्ञान के निर्माण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ में। जब बच्चे की दादी उसे उसकी मां की गोद से लेती है तो बच्चा रोने लगता है, बच्चा के कारण रोता है। फर्स्ट ऑप्शन है वियोग दुष्यंतता, सेकंड है सामाजिक दुष्यंतता, फोर्थ सॉरी थर्ड है संवेगात्मक दुष्यंतता, फोर्थ है अजनबी दुष्यंतता। जैसे क्वेश्चन बोला है कि जब बच्चे को दादी उसकी मां की गोद से लेती है तो बच्चा क्या है, रोने लगता है, तो किसके कारण ये प्रक्रिया बच्चा कर रहा है। जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे कि अपने अध्ययनों के आधार पर कहा जाए तो दो वर्ष की आयु तक बच्चों में भय, क्रोध, प्रेम, पीड़ा आदि संवेगों का विकास हो जाता है, क्योंकि बच्चे को उसकी मां से अधिक लगाव होता है, जिसके कारणवश वह दादी की गोद में आने से संवेगात्मक दुष्यंतता के कारण रोने लगता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा थर्ड, संवेगात्मक दुष्यंतता। तो दोस्तों हमारा सेशन यहीं पे समाप्त होता है। चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, जिससे जो भी स्टूडेंट CTET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चैनल को सब्सक्राइब करना है, जिससे बेल आइकन प्रेस करना है, आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।